Good evening everyone, and let's start today's session on The Hindu Editorial of 23rd January 2021, and today's article is Fire Warning on Serum Institute Blaze. Serum Institute में जो आग लगी उस पर एक फायर वार्निंग यानी आग से संबंधित चेतावनी के ऊपर यह आज का आर्टिकल है। ब्लेज शब्द है, ब्लेज, ब्लेज मीन्स होता है प्रज्वलित, प्रज्वलित आग। ब्लेज यानी आग की तीव्र लपट को हम ब्लेज कहते हैं, प्रज्वलित आग कहेंगे इसे। The Serum Institute blaze highlights the need for zero tolerance safety protocols. Serum Institute में आग लगने की जो घटना हुई वह हाईलाइट करती है, उजागर करती है, सामने लाती है या महत्वपूर्ण बनाती है। नीड के साथ प्रेपोजिशन हमेशा फॉर लगता है, याद करें इसे। नीड के बाद हमेशा फॉर ही लगेगा। The need for zero tolerance safety protocols, सुरक्षा संबंधित जो नियम हैं, जो प्रोटोकॉल्स हैं, उनमें टॉलरेंस बिल्कुल ज़ीरो हो, यानी ऐसा कुछ नहीं कि जिसे हम टाल करके चलें कि चलो इतना तो चलेगा, नहीं, बिल्कुल नहीं, एकदम ज़ीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। अब टॉलरेंस शब्द टोलरेट वर्ब का, टोलरेट मीन्स होता है सहन करना, टोलरेट शब्द मीन्स होता है सहन करना, और उस टोलरेट का जब एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनाते हैं तो टॉलरेंस हो जाता है। अब टॉलरेंस के लिए हम इंड्योरेंस का प्रयोग भी कर सकते हैं, इंड्योरेंस। अब टोलरेट शब्द का सिनोनिम कई बार पूछा जा चुका है। तो टोलरेट मीन्स होता है, फ्रेजल वर्ब में हम बोलें तो put up with, put up with सहन करना, इंड्योर सहन करना, बियर सहन करना। तो इंड्योरेंस टॉलरेंस का सिनोनिम होता है। द डेडली फायर, अब डेडली शब्द जो है एडजेक्टिव है, नाउन में एल वाई लगने से बना है। कई बार विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं, एल वाई देख करके सभी शब्दों को एडवर्ब न समझें। अगर नाउन में एल वाई लगा है तो उसे एडजेक्टिव कहते हैं, और एडजेक्टिव में जब एल वाई लगता है एडजेक्टिव में जब एल वाई लगता है तब हम उसे एडवर्ब कहते हैं। तो सिर्फ एल वाई सफिक्स देख करके आप यह डिसाइड ना कर लें, इस नतीजे पर ना पहुंच जाएं कि गिवन वर्ड जो है वो एडवर्ब है। नहीं, डेडली यह शब्द जो है फायर की विशेषता बता रहा है, तो अब यह फायर की विशेषता बता रहा है इसलिए यह यहाँ एडजेक्टिव है। डेडली फायर, अब डेडली मीन्स होता है प्राणघातक, जान ले लेने वाला, यानी फैटल और लेथल इसका सिनोनिम होगा। The deadly fire in an upcoming production facility at the Serum Institute of India in Pune. Pune में जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है उसके एक अपकमिंग प्रोडक्शन फैसिलिटी में घातक आग लगी और क्या हुआ तो हैज सेंट शॉक वेव्स। अब उस आग ने शॉक के वेव को सेंड कर दिया। कहाँ सेंड किया और कैसे सेंड किया? Because of the key role played by the company. अब यहाँ बताया जा रहा है कि क्यों, ऐसा क्या था, ऐसा क्या खास था कि इस संस्था में आग लगने से एक शॉक का वेव आ गया, यानी सदमा जो है उसकी लहर चली। क्यों? क्योंकि because of, कारण इसका यह बताया जा रहा है, the key role played by the company, इस कंपनी के द्वारा अहम भूमिका निभाई गई है in producing the Oxford AstraZeneca Covishield COVID nineteen vaccine. अब यह शॉक वेव इसलिए हुआ, अगर ये कोई सामान्य जगह पर आग लगती तो शॉक वेव्स नहीं होते, लेकिन चूंकि जहां आग लगी है यह जो पुणे का एस आई आई है, यह Oxford AstraZeneca Covishield COVID nineteen vaccine को प्रोड्यूस करने वाली कंपनी है और इसके एक ब्रांच में यह आग लगी है, इसलिए लोग इससे काफ़ी सदमे में आ गए। Five workers engaged in construction have perished. पांच वर्कर्स जो कंस्ट्रक्शन में लगे थे, पहले ही बताया गया था कि ये संस्था जो है ये अपकमिंग प्रोडक्शन फैसिलिटी है, यानी अभी अपकमिंग थी, आने वाली थी। अपकमिंग मीन्स होता है आगामी, जो आगे आए उसे अपकमिंग कहते हैं। फोर्थ कमिंग इसका सिनोनिम होता है अपकमिंग का। तो five workers engaged in, fixed preposition याद करेंगे, इंगेज के साथ इन लगता है, लेकिन कहीं-कहीं आपको एंगेज के साथ टू प्रेपोजिशन भी दिखेगा। तो एंगेज के साथ जब टू प्रेपोजिशन दिखता है तो इसका अर्थ होता है सगाई करना।
और एंगेज के साथ जब प्रेपोजिशन इन होता है तो उसका अर्थ होता है व्यस्त होना, यहाँ व्यस्त होगा। Five workers engaged in construction, construction में पाँच वर्कर्स इंगेज्ड थे, हैव पेरिश्ड माने इंगेज्ड और भी होंगे लेकिन इंगेज्ड में से पाँच पेरिश हो गए। अब पेरिश मीन्स नाश होना, बर्बाद हो जाना, लेकिन यहाँ होगा मर गए, डाइड, पास्ड अवे। डाइड का सिनोनिम होगा पास्ड अवे, मर गए। And there are indications that expensive equipment has been destroyed, और ये भी इंडिकेशंस आ रहे हैं कि महँगे इक्विपमेंट नष्ट हो गए, डिस्ट्रॉय हो गए। अब यहाँ भी एक महत्वपूर्ण चीज़ है, आपको देखना चाहिए कि जब वो संस्था थी तो इक्विपमेंट वहाँ मोर देन वन होंगे, अपकमिंग थी, बन रही थी, तेजी से उसे तैयार किया जा रहा था, लेकिन इक्विपमेंट्स क्यों नहीं हुआ, हैज़ के जगह हैव, हैव क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यह शब्द जो है इक्विपमेंट, इक्विपमेंट शब्द और अपैरेटस टेक्नोलॉजी के दो वर्ड, अपैरेटस और equipment, they are not turned plural, इनका प्लूरल नहीं बनाया जाता है। कभी भी आप इक्विपमेंट और अपैरेटस का प्लूरल न बनाएँ और इनके लिए वर्ब सिंगुलर ही लगाएँ। कारण यही है कि यहाँ पर एक्सपेंसिव एक्स इक्विपमेंट कहा गया, इक्विपमेंट्स नहीं, has been destroyed. There is understandable concern about the accident at the S I I building. S I I building में यह जो घटना हुई, आग की जो घटना हुई, यह समझने योग्य बात है, क्यों हुई। अब कंसर्न जो है संबंध को बताता है, कंसर्न चिंता के अर्थ में आता है और इसके साथ प्रेपोजिशन हमेशा अबाउट लगता है। Which is, अब विच किसके लिए आया तो इस एस आई आई बिल्डिंग के लिए आया, क्योंकि रिलेटिव प्रोनाउन जिसके साथ आता है उसको व्यक्त करता है। Which is located away from the Covishield unit, अभी जो वहाँ की कोविशील्ड की यूनिट है उससे वह थोड़ा दूर है। लोकेटेड अवे फ्रॉम, अवे के साथ फ्रॉम लगेगा हमेशा, उससे वो दूर है। As the company reputedly the world's biggest vaccine manufacturer, अब यह जो कंपनी है वह प्रतिष्ठा प्राप्त कर चुकी है विश्व की सबसे बड़ी वैक्सीन मैन्युफैक्चरर के रूप में। Is now an institution of global importance, अब चूँकि विश्व में यह फेम्ड है, रेप्यूटेड हो गई है यानी फेम्ड हो गई है, तो इस तरह से यह ग्लोबल इंपॉर्टेंस की इंस्टीट्यूट हो गई है, यानी पूरे, पूरा विश्व इसे महत्व दे रहा है। इंपॉर्टेंस शब्द इंपॉर्टेंट का एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है।
अगर हमें इंपॉर्टेंस का सिनोनिम लिखना हो तो it would be significance. Importance, significance, महत्व। Next, it is scheduled to deliver several hundred million doses of Covishield to a host of countries. A host of countries collective phrase हो गया। ए होस्ट ऑफ कंट्री जैसे हम यूज करते हैं a gang of robbers, a bunch of keys, उसी तरह से ए होस्ट ऑफ कंट्रीज का यूज यानी कलेक्टिव फ्रेज के रूप में हुआ। तो यह शेड्यूल्ड है, निर्धारित है कि यह संस्था 100 मिलियन डोजेज कोविशील्ड की कई देशों को प्रदान करने वाली है, यानी शेड्यूल हो चुका है कब देने वाली है, कितनी मात्रा में देने वाली है, ये सभी। तो 100 मिलियन डोजेज कई देशों को यह संस्था देने वाली है, इंक्लूडिंग लेस एफ्लुएंट नेशंस। अब जिनको देने वाली है उन देशों में लेस एफ्लुएंट नेशंस भी हैं। एफ्लुएंट शब्द एडजेक्टिव होता है और इसका अर्थ होता है समृद्ध। एफ्लुएंट मीन्स समृद्ध। इसका ऑप्यूलेंट का इसका सिनोनिम होगा ऑप्यूलेंट, इसका सिनोनिम होगा प्रॉस्पेरस, इसका सिनोनिम होगा रिच, इसका सिनोनिम होगा वेल्दी। ये सभी एफ्लुएंट के सिनोनिम होते हैं, वेल्दी, ऑप्यूलेंट, प्रॉस्परस और रिच। तो जिन देशों को यह कोविशील्ड वैक्सीन उपलब्ध कराने वाली है पुणे इंस्टीट्यूट एस आई आई, वे लेस एफ्लुएंट नेशंस हैं, depending on the COVAX initiative led by W H O. Way depend कर रहे हैं कोवैक्स इनिशिएटिव के ऊपर जिसे डब्ल्यू एच ओ ने लेड किया। किस उद्देश्य से? तो टू प्रोटेक्ट देयर पॉपुलेशंस, अपनी जनसंख्या, अपने यहाँ के लोगों को बचाने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, एंड मूव टुवर्ड्स नॉर्मेलिटी, यानी वे सभी देश जो लेस एफ्लुएंट हैं, कई ऐसे देश हैं जो इस संस्था के द्वारा प्रोड्यूस किए जाने वाले कोविशील्ड वैक्सीन पर ही टिके हुए हैं, उसी पर आधारित हैं, निर्भर हैं, अपनी नॉर्मेलिटी को वापस पाने के लिए, यानी वहाँ नॉर्मेलिटी अभी नहीं हो पाई है, नॉर्मेलिटी अभी नहीं हो पाई है, तो इसी के बदौलत वो नॉर्मेलिटी को प्राप्त करने वाले हैं। Such a position of indispensability for the Pune facility in the war against the pandemic casts upon India. Bharat के ऊपर जो यह पैंडेमिक कास्ट्स अपॉन है, यानी छाया हुआ है, कास्ट अपॉन मीन्स होता है छा जाना, यह फ्रेजल वर्ब है।
अब इसका सिनोनिम होगा परवेड। परवेड मीन्स भी होता है छा जाना, व्याप्त हो जाना। तो such a position of indispensability, अनिवार्यता, इंडिस्पेंसेबल शब्द का यह एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और इसका अर्थ होता है अनिवार्यता। इसका सिनोनिम होगा अर्जेंसी, अर्जेंसी, इनेविटेबिलिटी, अनिवार्यता। Maharashtra and SII the responsibility of ring fencing vaccine production against all threats, including the one that normally gets low importance in India, which is fire safety. अब यह जो जिम्मेवारी बनती है यह दोनों की बनती है, महाराष्ट्र की भी यह जिम्मेवारी है और एसआईआई की भी यह जिम्मेवारी है। जहां इतना महत्वपूर्ण काम हो रहा है, वैक्सीन का प्रोडक्शन हो रहा है, और यहाँ इस तरह के थ्रेट्स, इस तरह के खतरे, अब थ्रेट मीन्स तो धमकी भी होता है, लेकिन यहाँ इसका अर्थ होगा dangers. Threats means dangers, including the one that normally gets low importance in India. और वह एक संस्था जो इंडिया में लो इंपॉर्टेंस प्राप्त करती है, विच इज फायर सेफ्टी, वह क्या है? फायर सेफ्टी। यानी यह एक ब्लेम है इंडिया के ऊपर कि यहाँ फायर सेफ्टी के ऊपर बड़ा ही कम महत्व दिया जाता है, हम हमेशा इसे लो इंपॉर्टेंस में रखते हैं। The initial assessment indicates that, शुरुआती समीक्षा और आकलन से यह स्पष्ट होता है कि अब असेसमेंट रोज के सेट में आता है और मैं रोज आपको बताता हूं कि इसका सिनोनिम इवैल्यूएशन होगा, समीक्षा, प्राकलन, आकलन, ऑब्जर्वेशन। इसके लिए हम यहाँ ऑब्जर्वेशन का यूज भी कर सकते हैं, मूल्यांकन, समीक्षा। तो the initial statement indicates that Thursday's blaze, Thursday को जो आग लगी, शुरू शुरू के इवैल्यूएशन और ऑब्जर्वेशन से यही संकेत मिलते हैं कि may have been triggered by flammable materials, ऐसा हुआ होगा। मे हैव बीन, यह जो है आप मे का प्रयोग जानते हैं, संभावना को व्यक्त करता है, प्रोबेबिलिटी, पॉसिबिलिटी को व्यक्त करता है। तो ऐसा हुआ होगा कि कुछ flammable materials set of fire हो गए होंगे, यानी उनमें आग लगी होगी। तो फ्लेमेबल शब्द का अर्थ होता है ज्वलनशील, यह अपने आप में एडजेक्टिव होता है, ज्वलनशील। अब ये फ्लेम से बन गया तो फ्लेमेबल हो गया। अब इसका वर्ब होता है इनफ्लेम, और जब इसी शब्द को हम इनफ्लेम से बनाते हैं तो वो हो जाता है इनफ्लेमेबल, और इसका भी अर्थ होता है ज्वलनशील। ऐसा कभी न समझें कि इन लगा हुआ है तो यह इसका एंटोनिम हो गया, बिल्कुल नहीं। अगर इसका एंटोनिम यूज करना है फ्लेमेबल का या इनफ्लेमेबल का, तो हमें लिखना होता है एंटी इनफ्लेमेबल। एरर पूछा जा चुका है एक बार किसी एग्जामिनेशन में, उसका नाम याद नहीं आ रहा है, कि फ्लेमेबल क्लॉथेस पहन करके वर्कर्स आग बुझाने गए। How is it possible? तो जल करके राख हो जाएंगे। तो फ्लेमेबल क्लॉथेस पहन करके नहीं गए, एंटी इनफ्लेमेबल। मैं उसके मीनिंग को आपको बता रहा हूं समझने के लिए। तो फ्लेमेबल और इनफ्लेमेबल दोनों का ही अर्थ होता है ज्वलनशील। इसका एंटोनिम करना है तो एंटी लगाना होता है। तो may have been triggered by, ये आग क्यों लगी होगी, क्या इसका कारण हुआ होगा, तो by flammable material set a fire. अब सेट अ फायर कहें चाहे सेट अ ब्लेज कहें या सेट ऑन फायर कहें, इन सब का अर्थ होता है आग लग जाना, ब्रेकिंग आउट ऑफ फायर, आग लगना। By sparks generated during construction work, ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि आग लगने का कारण जो होगा वह यह होगा कि कंस्ट्रक्शन के दौरान स्पार्किंग हुआ होगा, चिंगारी उठी होगी और उस चिंगारी से यह आग लग गई होगी। ट्रैपिंग एंड एस्फिक्सिएटिंग वर्कर्स, अब एस्फिक्सिएट शब्द जो है इसका अर्थ होता है दम घूटना। एक दिन हम बताए थे आपको, दम घूटना के लिए हम सफोकेट का प्रयोग भी करते हैं, तो इसका सिनोनिम सफोकेटिंग भी हो जाएगा। अब आग लगी और आग लगने के चलते जो ट्रैपिंग थे, जो फंसे हुए वर्कर थे, उनका दम घूट गया और मर गए। दम घूटने के कारण उनकी मृत्यु हो गई। It is welcome that the company has offered a solatium to the families of the victims. यह स्वागत योग्य बात है कि कंपनी ने सोलैटियम अनाउंस किया है, ऑफर किया है उन परिवारों को जिनमें पीड़ित थे, यानी जो मरे हुए हैं। तो ऑफर्ड ए सोलैटियम, सोलैटियम का अर्थ होगा मुआवजा, सोलैटियम का अर्थ होगा मुआवजा। तो इसके लिए हम कॉम्पेंसेशन का यूज भी कर सकते हैं। सोलेटियम के लिए हम कॉम्पेंसेशन का यूज भी कर सकते हैं। It is welcome that the company has offered a solatium to the families of the victims who included migrants from Uttar Pradesh and Bihar. अब इन पांच मरने वालों में उत्तर प्रदेश और बिहार के भी माइग्रेंट्स थे, यानी जो वहां जाकर के काम कर रहे थे, प्रवासी।
प्रवासी। माइग्रेट शब्द से नाउन जब बनाते हैं तो माइग्रेंट बन जाता है। इसका वर्ब होता है माइग्रेट, प्रवास करना, प्रव्रजन करना, यह वर्ब होता है। इससे बना हुआ नाउन है माइग्रेंट, इसी से इमिग्रेंट बनता है और एमिग्रेंट बनता है। But the bigger task is to convince the world. ठीक है, वर्कर्स को जो विक्टिम्स थे उनके परिवारों को सोलेटियम आपने दे दिया, लेकिन अब बड़ा टास्क यह है, बिगर टास्क, कि दुनिया को कन्विंस करना। अब दुनिया के कई देश निर्भर हैं इस कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए कि जो भाई कोविशील्ड वैक्सीन भारत बना रहा है यह आएगा और हम अपने आप को बचा लेंगे। अब कैसे उस दुनिया को हम कन्विंस करें, यह बिगर टास्क है। That critical vaccine supplies are not jeopardized by lax safety protocols. अब यह समस्या है कि लोग यह न सोचने लगे कि भाई यहाँ जो है लापरवाही, लैक्स सेफ्टी प्रोटोकॉल्स है। अब लैक्स मीन्स होता है लापरवाह, सेफ्टी नाउन की विशेषता को बताने के लिए लैक्स आया, लापरवाह अर्थ होता है यानी केयरलेस। तो कहीं ऐसा न हो कि जो वैक्सीन के सप्लाई का काम है वह जियोपार्डाइज हो जाए, यानी वह बाधित हो जाए। अब जियोपार्डाइज का अर्थ तो होता है खतरे में डालना, जिसका सिनोनिम होता है इन डेंजर। लेकिन यहाँ जो शब्द सामने लेकर के हमारे आ रहा है वह यह है कि supplies are not jeopardized by. तो जियोपार्डाइज जब किसी आदमी के लिए यूज होता है तब उसकी जान खतरे में आ जाती है, लेकिन यहाँ सप्लाई के बारे में कहा जा रहा है, इसलिए जब यह सप्लाई के बारे में आ रहा है तो इन डेंजर इसका सिनोनिम नहीं होकर के इसका सिनोनिम होगा सप्लाई बाधित होती है तो वहाँ हम हैम्पर का प्रयोग करते हैं, वहाँ हम हिंडर का प्रयोग करते हैं, वहाँ हम ऑब्स्ट्रक्ट का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर इस सिचुएशन में जियोपार्डाइज का सिनोनिम हैम्पर, हिंडर और ऑब्स्ट्रक्ट होगा। लेकिन परीक्षा में जियोपार्डाइज का अगर स्वतंत्र रूप से पूछे, अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट न हो, अकॉर्डिंग टू कंटेक्स्ट न हो, तो आपको इन डेंजर ही मारना चाहिए। Next, the storage and transport of vaccines, भंडारण और वैक्सीन का निर्यात, वैक्सीन को भेजने का काम, which are time and temperature sensitive. हम किसी भी टाइम में नहीं भेज सकते, हम किसी भी टेम्परेचर में नहीं भेज सकते। ये टेम्परेचर और टाइम के प्रति संवेदनशील फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है, यानी यह ऐसा प्रोडक्ट है जिसको कभी भी आप नहीं भेज सकते हैं। आपको टाइम का ध्यान रखना है और टेम्परेचर का ध्यान रखना है, क्योंकि यह इसके प्रति संवेदनशील प्रोडक्ट है।
कहाँ रखें यानी स्टोरेज कैसे करें और ट्रांसपोर्ट के समय क्या ध्यान रखें, ये बहुत खास बात है। यहाँ रिक्वायर स्पेशल केयर यानी इन चीज़ों को खास ध्यान की ज़रूरत है। यहाँ आप एक चीज़ देख रहे होंगे, आर लगा हुआ है, किसके लिए लगा? तो ये वैक्सीन्स के लिए लगा। द स्टोरेज दो चीज़ों के लिए लगा, एक इसका एंटीसीडेंट द स्टोरेज है और दूसरा इसका एंटीसीडेंट है ट्रांसपोर्ट ऑफ वैक्सीन्स। और डबल एंटीसीडेंट जब एंड से जुड़े हुए हैं तो वर्ब यहाँ पर प्लुरल होगा, इसीलिए सोचे नहीं कि व्हिच के बाद इज होना चाहिए, व्हिच के लिए लगा ही नहीं है। Verb is used according to the antecedent, not to the given relative pronoun. Which के अनुसार न सोचें, आप एंटीसीडेंट देखें, दो ठो एंटीसीडेंट एंड से जुड़ा हुआ है, इसलिए वर्ब होगा प्लुरल। ये सभी ग्रामर है और इन्हीं सब पर ध्यान देंगे आप तो कितना ही टफ कॉमन एरर दिया जाए आप इजीली बना देंगे। And COVID nineteen has come as a wake up call. अब वेकअप कॉल मीन्स होता है वार्निंग, चेतावनी। वेकअप कॉल मीन्स वार्निंग, चेतावनी। To governments to overcome supply bottlenecks. अब ओवरकम मीन्स होता है विजय पाना, इसके लिए फ्रेजल वर्ब खूब यूज होता है, गेट ओवर, विजय पाना। अब ऐसे तो वीन आप जानते ही हैं, कंक्वेर भी आप जानते हैं। हाथ आज बहुत स्लो काम कर रहा है, बहुत अधिक ठंड है और अभी कुछ जगह चले गए थे, वहाँ से बाइक चला के आए हैं, ये थोड़ी परेशानी हो रही है लिखने में, कोई बात नहीं। And COVID nineteen has come as a wake up call to governments to overcome supply bottlenecks. अब यह एक वेकअप कॉल है, एक वार्निंग है, चेतावनी है सरकारों के लिए कि सप्लाई कहीं बाधित ना हो जाए। बॉटलनेक्स मीन्स होता है बाधा, रुकावट, ऑब्स्ट्रक्शंस, रुकावट, बाधा, किसी चीज के सप्लाई में बाधा आना, समय में डिलेइंग होना बॉटलनेक्स होता है। तो कहीं इसमें रुकावट ना आ जाए और कैपेसिटी कॉन्स्ट्रेंट ना कर जाए, कंट्रोल्ड ना हो जाए, नियंत्रित ना हो जाए। Even the creation of new vaccine plants to meet future needs. Even the creation of new vaccine plants, अब नए वैक्सीन कहाँ बनाए जाएं, उनको प्लांट करने का क्रिएशन ज़रूरत है कि अब भविष्य में हम उसे मीट करें, यानी उसे पूरा करें, सिर्फ इसी पर डिपेंड न रहें, हम नए प्लांट्स लगाएं जहां वैक्सीन बन सके। अब मीट का अर्थ होता है पूरा करना। देखेंगे आप यहाँ नीड के लिए मीट लगा है। टू मीट द नीड्स मतलब होता है आवश्यकताओं की पूर्ति करना। टू मीट द एक्सपेंसेस मतलब होता है खर्च चलाना।
याद करने की चीज है to meet the expenses. Meet का कई अर्थों में प्रयोग होता है, सिर्फ मिलना के लिए ना समझें। To meet the expense, I meet the expenses of my family, मैं अपने परिवार का खर्च चलाता हूँ। अब मीट रिक्वायरमेंट्स, मीट नीड्स मतलब होता है आवश्यकता की पूर्ति करना। तो आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ज़रूरत है कि वैक्सीन के नए प्लांट क्रिएट किए जाएं। वुड बी इंटायरली जस्टिफाइड, माने बिल्कुल ही यह उचित है, उचित होना चाहिए। जस्टिफाई का दो अर्थों में प्रयोग करते हैं हम लोग, एक की जो है उसे सही बताना, सही ठहराना, और दूसरा तर्क इत्यादि दे करके उसको सिद्ध करना कि मैं सही कह रहा हूं। With a scramble for approved vaccine. अब स्क्रैम्बल मीन्स होता है छीना झपटी, ये दो दिन पहले भी हम बताए थे। स्क्रैम्बल मीन्स होता है छीना झपटी। कोई चीज जब कम रहती है तो छीना झपटी उसकी होती है, मुझे दे दो, मुझे दे दो। That is called scrambling. With a scramble for approved vaccines and inability to produce enough for all countries. अभी ये अप्रूव्ड वैक्सीन की छीना झपटी लगी हुई है, यानी हर देश चाह रहा है कि मुझे मिले, मुझे मिले, और उसमें प्रॉब्लम यह आ रही है कि इनएबिलिटी है to produce enough for all countries, यानी हम सभी लोग, हमारा देश उतना योग्य नहीं है, उसमें अयोग्यता है, उसमें इनेबिलिटी है, जितना वैक्सीन चाहिए उतना हम कर नहीं पा रहे हैं। सिर्फ हमारे यहाँ ही यह बात नहीं है, अन्य देशों में भी ऑल कंट्रीज की बात हो रही है। W H O director general Tedros Adhanom Ghebreyesus warned that bilateral deals were threatening. इन्होंने यह वार्न किया, यह चेतावनी दिया कि द्विपक्षीय deal, bilateral deal, bilateral means होता है द्विपक्षीय, बाइलैटरल द्विपक्षीय, इससे संबंधित वर्ड है यूनिलैटरल, एक पक्षीय, यूनिलैटरल एक पक्षीय, और एक और शब्द होता है मल्टीलैटरल, बहुपक्षीय। तो डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर यह वार्न किए कि bilateral deals were threatening, bilateral deals threatening है, यानी वो भयावह थे, वर थ्रीटनिंग। थ्रीटनिंग किस चीज को थ्रीटन कर रहे थे, किस चीज को थ्रीटनिंग, यहाँ ट्रांजिटिव वर्ब का काम किया क्योंकि बाद में ऑब्जेक्ट है। The smooth roll out of the COVAX initiative, यानी कोवैक्स इनिशिएटिव आसानी से लॉन्च करे, इसको बाइलैटरल बाइलैटरल डील जब दोनों पक्षों के द्वारा डील की गई तो वह थ्रीटनिंग साबित हुआ।
At close to 3 billion doses, it is the Oxford AstraZeneca vaccine that forms the bulk of over 10 billion doses of different vaccines ordered so far. Three at close to 3 billion doses, यानी 3 बिलियन डोजेज के क्लोज, और उसमें हुआ क्या, it is the Oxford AstraZeneca vaccine, यह ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन ही है दैट फॉर्म्स, जो फॉर्म करती है the bulk of over 10 billion doses of different vaccines ordered so far. अभी तक जो ऑर्डर हुए हैं उनमें से 10 बिलियन डोजेज विभिन्न वैक्सीन को ये प्रोड्यूस कर पाई है। At close to 3 billion doses, it is the Oxford AstraZeneca vaccine that forms. मैं इसलिए बार-बार पढ़ रहा हूँ, यहाँ सो फार लेखक ने यूज किया और ग्रामर के रूल के अनुसार सो फार जब वाक्य में आया हुआ है तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज होना चाहिए, ये किए नहीं है। At close to 3 billion doses, it is the Oxford AstraZeneca vaccine that forms the bulk of over 10 billion doses of different vaccines ordered so far. यहाँ अब जो मैंने अंडरलाइन किया है यह गलत है, यहाँ इसी के लिए मैं इसको रिव्यू कर रहा था। यहाँ हैज फॉर्म्ड होगा, लेखक से गलती हुई है, प्रॉपर ध्यान नहीं जा पाया है, क्योंकि इस रूल को हम लोग काट नहीं सकते। देखिए आप लोग, अगर वाक्य में सो फार हो, अप टू नाउ हो, मैं बार बार बताता हूँ, बहुत ही महत्वपूर्ण है और इससे हमेशा क्वेश्चन भी आता है। सो फार हो, अप टू नाउ हो, बाई नाउ हो, इवन नाउ हो, जस्ट को थोड़ी देर के लिए हम अवॉइड भी कर लेंगे, लेटली रिसेंटली को हम अवॉइड भी कर लेंगे, लेकिन ये जो शब्द होते हैं, येट हुआ इसमें, येट वाई ई टी, ये जो मैंने अभी शब्द लिखे हैं इनका प्रयोग प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में ही होता है, जबकि यहाँ किया जा रहा है सिंपल प्रेजेंट में, इसलिए ये यहाँ मिस्टेक है। नेक्स्ट, क्लियरली स्पष्ट रूप से Indian production is vital to meeting. अब फिर देखिए क्या लिखते हैं, Indian production is vital to meeting, vital to meeting. अब टू के बाद जेरंड लगाने के लिए कुछ फिक्स्ड, अ, एक्सप्रेशंस ही हैं जहां हम लगा सकते हैं, सभी जगह हम टू के बाद जेरंड नहीं लगा सकते। Clearly Indian production is vital, स्पष्ट रूप से भारत का उत्पाद वाइटल है यानी महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, पिवोटल है, की है। वाइटल मीन्स इंपॉर्टेंट, पिवोटल महत्वपूर्ण, अहम, निर्णायक, क्रूशियल, सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट, ये सभी महत्वपूर्ण, निर्णायक, अहम के अर्थ में यूज होने वाले शब्द हैं, सिनोनिम है एक दूसरे के। Clearly Indian production is vital to meet this demand होना चाहिए। इस डिमांड को पूरा करने के लिए, फिर देखिए डिमांड आया तो मीट आया, मीट मीन्स पूरा करना। इस डिमांड को पूरा करने के लिए भारत का उत्पादन जो होने वाला है यह ठीक है, ये उसे पूरा कर सकता है। Pharmaceutical production must satisfy precision. अब फार्मास्यूटिकल प्रोडक्शन में इधर उधर नहीं चलता है, इसमें प्रिसीजन चाहिए। अब यह प्रिसाइज शब्द का एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। प्रिसाइज मीन्स होता है अप्रोप्रिएट, यानी सटीक होना, बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट वे में होना प्रिसाइज कहलाता है। उसका नाउन बना दिए तो प्रिसीजन हो गया, यानी हिंदी में कहें सटीकता, शुद्धता, प्योरिटी। तो pharmaceutical production must satisfy precision. ऐसा ना हो कि जल्दबाजी में वैक्सीन बनाया जाए और उसमें प्रिसीजन के साथ कुछ कमियां आ जाएं, नहीं होना चाहिए ऐसा। Quality and safety standards, quality और सेफ्टी स्टैंडर्ड्स कैसा होना चाहिए? तो कंपेरेबल टू, कंपेरेबल के बाद प्रेपोजिशन हमेशा टू लगता है। Comparable to high technology sectors, यानी इनकी तुलना किससे होनी चाहिए? तो high technology sectors such as defence and space. Defence और स्पेस में जिस तरह के टेक्नोलॉजी की यूज़ की जाती है, ठीक उसकी तुलना हम इससे कर सकते हैं। फार्मास्यूटिकल प्रोडक्शन का प्रिसीजन भी बिल्कुल उसी तरह का होना चाहिए। High standards of fire safety from the core of all manufacturing, सभी मैन्युफैक्चरिंग के कोर से ही हाई स्टैंडर्ड्स होना चाहिए फायर का। यानी ये आग लगने की जो घटना है ये बहुत बड़ा नुकसान करती है, तो ये फायर सेफ्टी हाई स्टैंडर्ड्स की हो, यानी इसमें सुरक्षा में कहीं कोई कमोबेश नहीं चलने वाला है। W H O model guidance for pharma units, W H O ने एक नमूना दिया है गाइडेंस का फार्मा यूनिट्स के लिए। वह एम्फसाइज करता है, मैं आपको बताऊं यहाँ एम्फसाइजेज का सिनोनिम फोकसेज होगा। और एक बात का ध्यान, एम्फसाइज जब वर्ब का काम करता है तो इसके बाद ऑन का प्रयोग नहीं होता है, लेकिन जब एम्फेसिस यूज होता है तो आपको ऑन मिलता है। एम्फेसिस शब्द नाउन है और इसके साथ आप ऑन का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन एम्फसाइज वर्ब है। यह देखिए यहाँ वर्ब का काम कर रहा है। कभी भी इसके साथ ऑन दिखाई पड़े तो आप देखते काटिए, बिल्कुल गलत होता है। तो W H O model guidance जो है फार्मा यूनिट्स के लिए वह जोर डालता है the availability of site security. Site यानी जो स्थल है उसकी सुरक्षा पर वो जोर डालता है, उसे फोकस करता है। वहाँ क्या होना चाहिए बताया जा रहा है। ऑटोमेटिक फायर डिटेक्शन सिस्टम होने चाहिए, यानी फायर को ऐसे सिस्टम जो डिटेक्ट कर लें, अच्छा ऐसा कुछ होने वाला है, आग लगने वाली है। मैकेनिकल और मैनुअल वेंटिलेशन होना चाहिए, वहाँ दोनों तरह की वेंटिलेशन होनी चाहिए, या तो मैकेनिकल हो या और दिया है, यानी कोई हो, वे दोनों में वेंटिलेशन एक होनी ही चाहिए। स्प्रिंकलर सिस्टम होना चाहिए। अभी स्प्रिंकलर सिस्टम क्या है, तो आग बुझाने के लिए छत में लगाया जाता है यह स्प्रिंकलर सिस्टम, यानी आग बुझाने वाला यह सिस्टम है। स्प्रिंकलर आग बुझाने का काम करता है, जो स्प्रिंकल करेगा, स्प्रे करेगा। एंड फायर ड्रिल्स होने चाहिए जिससे लोग निकल सकें, अमोंग अदर एस्पेक्ट्स, अन्य एस्पेक्ट्स के साथ साथ। Too often safety during construction and operation suffers dilution. प्रायः बहुत ज़्यादा बार, too often safety during construction and operation suffers, प्रायः देखा जाता है कि कंस्ट्रक्शन और ऑपरेशन में इन चीज़ों का उतना ध्यान नहीं रखा जाता है, सुरक्षा पर उतना ध्यान नहीं रखा दिया जाता है। Suffers dilution due to cost consideration. अब ये हल्का पड़ जाता है, डाइल्यूशन का अर्थ तो घोल होता है, पतला होता है, लेकिन यहाँ हो जाएगा कि ये इन चीज़ों पर हम कम ध्यान देते हैं। कारण क्या है, किस कारण से, तो ड्यू टू कॉस्ट कंसिडरेशंस। अब कंस्ट्रक्शन के दौरान ही इतने सारी चीज़ों को मेंटेन किया जाए तो कॉस्ट ज़्यादा आ जाता है, तो कॉस्ट को लेकर के इसी मामले के चलते, इसी के कारण जो है इसे थोड़ा अवॉइड लोग कर देते हैं कंस्ट्रक्शन के दौरान। With almost no fire awareness among workers, और वर्कर्स की बात करें तो इनके अंदर तो फायर के प्रति कोई अवेयरनेस, कोई सचेतता, कोई जागरूकता रहती ही नहीं है, वे बिल्कुल कॉशस नहीं रहते हैं इसके लिए, ऑलमोस्ट नो, ना के बराबर। The Pune fire shows that lives and reputations depend on full adherence to good practice. Pune के फायर, पूना में जो इस साइट के अंदर जो फायर लगी, आग लगी, वह यह स्पष्ट करती है, शो करती है कि lives and reputations depend on, life और रेप्यूटेशन ये आधारित हैं, डिपेंड हैं किस चीज़ पर, तो full adherence to good practice, यानी अगर अच्छी चीज़ का सही ढंग से पूर्ण रूप से अनुपालन हुआ तो हमारी जीवन भी सुरक्षित रहेगी, हमारी जानें भी बचेंगी, और रेप्यूटेशन जो अब इसके रेप्यूटेशन पर एक प्रश्न चिन्ह उठ गया कि सीरम इंस्टीट्यूट जो है इस चीज़ को नहीं संभाल पाया, कैसे वहाँ आग लग गई, तो ये रेप्यूटेशन पर प्रश्न चिन्ह उठा। तो अगर हम गुड प्रैक्टिस में होते और उसे अधेयर किए रहते तो ये चीज़ नहीं होती। अब शब्द देखें अधेयरेंस, इसके बाद प्रेपोजिशन टू लगता है। अब अधेयरेंस के लिए ही हम कंप्लायंस का प्रयोग करेंगे।
तो कंप्लायंस के बाद विद का प्रयोग होगा। कंप्लाई वर्ब जो है इसी से कंप्लायंस बनता है, तो कंप्लाई के साथ भी विद लगता है। यही काम अधेयर करता है, जिससे वहाँ अधेयरेंस बना हुआ है। तो अधेयर के साथ पिछले सेट में भी मैंने बताया था, बार बार जब एक तरह की चर्चा, अब वैक्सीन पर जब चर्चा हो रही है तो ये चीज़ें बार बार आ रही हैं। तो आज के इस सेट के अंतर्गत हम लोग पुणे यानी जो इंस्टीट्यूट है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, उसमें आग लगी और उससे जो नुकसान हुए, जो दिक्कतें आई, उन पर हम लोग चर्चा किए। मैं उम्मीद करता हूं कि बेहतर समझ में आया होगा। Okay, thank you very much for joining me.